सर्दियों का मौसम चल रहा है और सर्दियों में chikki का टेस्ट कुछ अलग ही होता है। ये हम स्पेशली सर्दियों में ही बनाते हैं और इसमें बहुत सारी वैरायटी होती है। आज मैं आपके लिए लाई हूँ स्पेशल तिल की chikki, जो बहुत ही जल्दी बनती है और सिर्फ दो ही चीज़ों से हम ये chikki बना सकते हैं। ये एकदम क्रिस्पी बनती है, आपके दांतों में बिल्कुल नहीं चिपकती है। आइए शुरू करते हैं। Welcome to my channel foodwithsisters. सबसे पहले मैंने एक पैन लिया है। पैन में मैंने वन थर्ड कप जो वाइट तिल होते हैं वो मैंने लिए हैं। इसको हम थोड़ा सा रोस्ट करेंगे और गैस का फ्लेम हमारा मीडियम रखेंगे। हल्का सा इसका रोस्ट करेंगे इससे इसका हल्का कलर चेंज हो जाए और गैस को हम बंद कर देंगे और इसको हम ठंडा होना साइड से रख देंगे। जिस पैन में हमने तिल गरम किए थे उसको हमने खाली कर लिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा हाफ टी स्पून जितना घी लेंगे। घी से घी को पूरे पैन में इस तरह से फैला देंगे। इसमें मैंने वन कप गुड़ लिया है, आप कोई भी गुड़ ले सकते हैं। और गुड़ को हमने इसमें डाल दिया है। अब गैस का फ्लेम हमारा मीडियम ही रहेगा। इसको चलाते रहिए, बिल्कुल इस तरह से डालकर हमको छोड़ना नहीं है, नहीं तो ये हमारा गुड़ इसमें चिपक जाएगा। जो हमने घी डाला है वो हमने घी से डाला है ताकि गुड़ हमारे पैन में नहीं चिपके। मैंने ऑलरेडी नॉन स्टिक पैन लिया है, आप चाहे तो नॉर्मल पैन भी ले सकते हैं। यहाँ पर हमें अपने गुड़ को अच्छे से मेल्ट कर लेना है। इसमें बिल्कुल भी गुड़ के पीसेस ना रहें। ये अच्छे से मेल्ट होगा तभी हमारी chikki बहुत ही टेस्टी और क्रंची बनेगी। और इसको आप चलाते रहेंगे, इस तरह से इसका फॉर्म रहेगा। देखिए हम इसको चेक कर लेते हैं कि हमारी परफेक्ट है कि नहीं। हम इसको पानी में डालेंगे और ये सभी रबर की तरह खिंच रहा है, मतलब ये रेडी नहीं है। हम इसको एक मिनट और चलाएँगे, अच्छे से हम इसको चलाएँगे, एक मिनट तक चलाएँगे। एक मिनट के बाद हम फिर से चेक करेंगे कि हमारा जो गुड़ है वो रेडी है कि नहीं। इसको बिल्कुल भी आपको छोड़ना नहीं है, लगातार चलाते रहना है। सर्दियों में जो chikki है उसका तो फ्लेवर ही अलग आता है, स्पेशली हम सर्दियों में ही बनाते हैं। देखिए इससे इसको थोड़ा ठंडा होने के बाद देखना है। देखिए इस तरह से ये एकदम टूट रहा है पीसेस में। देखिए मतलब हमारा जो ये गुड़ है ये एकदम रेडी है। अब इसमें जो हमने तिल जो रखे थे वो हम इसमें डालेंगे। गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया है क्योंकि हमारा जो गुड़ है ऑलरेडी काफ़ी गर्म है। तो अब हम इसको मिक्स करते हैं। इसको हल्के हाथों से मिक्स करेंगे, बहुत जल्दी जल्दी नहीं, आराम से आप कर सकते हैं। इस तरह से हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये सारे तिल हमारे गुड़ में मिक्स हो गए हैं। इसमें मैंने थोड़ा सा फ्लेवर देने के लिए इसमें मैंने डाला है इलायची पाउडर, हाफ टी स्पून जितना इलायची पाउडर है। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको हमें ठंडा नहीं होने देना है, नहीं तो ये फ्राई पैन में ही जम जाएगा। जब ये थोड़ा सा गर्म होगा तभी हम इसको ट्रांसफ़र करेंगे। मैंने एक जो अपना चॉपर है इसको लिया है मैंने और इसमें घी से इसको अच्छे से कवर कोट कर दिया ताकि हमारी chikki जो है वो इस पर चिपके नहीं। ये जो पूरा जो हमने रेडी किया है तिल और गुड़ का, ये इस पर डाल देंगे।
डालने के बाद हमें इसको सा छोड़ देना है। ये थोड़ा सा जब ठंडा हो जाएगा तब हम इसमें शेप देंगे। देखिए अभी ये एकदम ठंडा हो गया है। मैंने जो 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 बेलन है इसको मैंने ऑलरेडी घी से इसको कोट किया हुआ है, अच्छे से घी लगाया हुआ है ताकि हम इसको बेलें तो ये हमारी chikki इस पर चिपके नहीं। देखिए कितने अच्छे से बेल रहा है। इसको आप ठंडा होने देना है थोड़ा, उसके बाद ही बेलना है। आप अपने हिसाब से इसको शेप दीजिएगा और थोड़ा पतला पतला बेलेंगे उतनी ही अच्छी लगेगी। देखिए इस तरह से मैंने इसको बेल लिया है। ये पूरा अच्छे से ठंडा हो गया है। बहुत ज़्यादा हर जगह मोटा नहीं रखना है। आप बहुत ज़्यादा पतली chikki पसंद करते हैं तो पतली बनाइए, थोड़ी सी मोटी करते हैं तो उस तरह से आप इसकी शेप रख सकते हैं। मैंने मीडियम साइज़ की रखी है। देखिए एकदम से सब जगह से एक सी हो गई है और ये अच्छे से ठंडी हो गई है। अब इसमें कट्स लगाएंगे, क्योंकि ठंडी होने के बाद कट लगाएंगे तो इसमें प्रॉपर कटेगा नहीं और ये टेढ़े मेढ़े पीसेस में कट जाएगा। इस तरह से मैंने कट लगा दिए हैं। अभी पूरा ठंडा नहीं हुआ है, हम सिर्फ कट लगा के इसको छोड़ देंगे। और सर्दियों की उत्तरायण पे स्पेशल हम लोग ये chikki बनाते हैं। गुजरात में तो स्पेशली ये तिल की chikki, peanut chikki बनती है। मैं आपके लिए स्पेशली सर्दियों के लिए तिल की chikki लाई हूँ। तिल जो है वो सर्दियों में बहुत फ़ायदा भी करता है और ये शुगर की नहीं है, गुड़ की है, तो ये इसको आपको खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी। देखिए अच्छे से सूख गई है। अब मैं आपको इसको निकाल के बताती हूँ। देखिए किस तरह से पूरा पीस इसमें अपने आप ही निकल रहे हैं। ये एकदम ही क्रंची, पतली और बहुत ही टेस्टी बनी है। इसका मीठा भी एकदम परफेक्ट है। देखिए कैसे शेप एकदम स्क्वायर शेप में कटा हुआ है ये। मैं आपको और पीसेस निकाल के दिखाती हूँ। लग रही है ना एकदम मार्केट जैसी, आपको लगेगा ही नहीं आपने घर पे बनाई है। आपके आपके मेहमानों को खिलाएंगे वो उनको लगेगा ही नहीं कि आपने ये बनाई है। और ये बहुत इंस्टेंटली बनती है। देखिए कितनी क्रिस्पी है, ऐसे ही टूट रही है ये देखिए। और जो हमने इलायची का फ्लेवर दिया है उसका टेस्ट इसका इसका काफ़ी अलग आ रहा है। मैं इस तरह से आपको सारे पीसेस कट करके बताती हूँ। इसको आप हल्का सा ठंडा और होने देना है अभी, तो एकदम ये क्रंची बनेगी, खाने में मार्केट जैसी बनेगी। बन गई हमारी तिल की chikki. अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो please like, share and subscribe my channel.